Hi guys, welcome to the second part of the series where we discuss free of cost tools. So so, पहले हमने पहली वीडियो में डिस्कस किया था कि कैसे आप किसी तरह से कोई भी अगर आपकी फ़ोटो में अनवांटेड ऑब्जेक्ट आ जाता है सो विद इन वन क्लिक आप कैसे उसे रिमूव कर सकते हैं इन सेकेंड्स। आज की वीडियो में अब हम देखने वाले हैं कि कैसे अगर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अगर अपनी रीच बढ़ाना चाहते हैं, फॉलोअर्स बढ़ाना चाहते हैं, सो कैसे वीडियोस को VIRAL किया जाए, कौन से ऐसे Hashtags हैं जो कि आज के टाइम पे वर्क करते हैं और उन हैशटैग को कैसे यूज़ करना चाहिए, कौन सा ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा। So we are going to discuss about the tool, but उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट तो बनती है, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे विजिट कर रहे हैं सो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो कोई पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। चलते हैं हम उस टूल की तरफ। सो हमारा आज का जो टूल है उसका नाम है hastag stack. This tool is absolutely free of cost. यहाँ पे आपको फ्री ट्रायल मिल जाता है जिसमें आप अपनी ऑडियंस बढ़ा सकते हैं, अपने फॉलोअर्स बढ़ा सकते हैं, जितने भी सोशल मीडिया हैं आपके उन सब का एनालिटिक्स भी चेक कर सकते हैं, कहाँ से कौन सा यूज़र आ रहा है, बेसिकली कितनी engagement बढ़ रही है आपकी रील्स की, आपकी पोस्ट की, वो सारी भी आप चेक कर सकते हैं। साथ साथ में ये टूल आपकी हेल्प करता है, पूरा कंटेंट आपको प्रोवाइड करता है। बेसिकली अगर आपने कोई भी पोस्ट करना है या रील करनी है, आपको नहीं पता कि उसके नीचे किस तरह के Hashtags यूज़ कर सकते हैं, तो वो आपको ये प्रोवाइड करता है। इस प्लेटफॉर्म को आप अच्छे से एक्सप्लोर कीजिएगा। इसका लिंक मैं आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन पे अभी ड्रॉप करने वाली हूँ। इसका स्टैक बिजनेस में आप देख सकते हैं क्या क्या आपको मिल सकता है। यहाँ पे twitter की एक थोड़ी सी जो इन्फॉर्मेशन है वो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि कैसे इसकी ग्रोथ बढ़ती है, कैसे फॉलोअर्स आप अगर इस टूल को यूज़ करके अगर आप Hashtags यूज़ करते हो सो उसमें कितना आपको ग्रोथ मिल सकता है, कैसे बाकी के भी आप चीज़ें यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। कंटेंट में अगर आप प्लानिंग या स्केड्यूलिंग करना चाहते हैं वो भी ये टूल हेल्प करता है आपको। अगर किसी तरह का कंटेंट आप जनरेट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। आपको जस्ट लिखना है, एक छोटी सी लाइन में लिख देना है कि किस तरह का आपको कैप्शन चाहिए, कैसी हेडलाइन चाहिए, मीडियम चाहिए, लॉन्ग चाहिए, वो आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। ऑटोमेट पोस्टिंग, अगर मान लीजिए आपने अभी पोस्ट डाल दी बट अभी आप उसको पब्लिश नहीं करना चाहते हैं, सो आप यहाँ पे पोस्ट बना के रख दीजिए, आप वहाँ पे डेट और टाइम बता दीजिए, ऑटोमेटिकली वो पोस्ट जो है वो पब्लिश हो जाएगी। एनालिटिक्स भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, पर्टिकुलरली पोस्ट कितना अच्छा इंटरेक्ट कर रही है ऑडियंस के साथ, कौन से ऐसे Hashtags हैं जो सबसे ज़्यादा अच्छे से इंटरेक्ट कर रहे हैं ऑडियंस के साथ, वो यहाँ पे पता लगाया जा सकता है।
रिव्यू कर सकते हैं आप अपनी परफॉर्मेंसेस, कितने इंप्रेशंस आ रहे हैं पर्टिकुलर पोस्ट पे, कितने ज़्यादा फॉलोअर्स आ रहे हैं, वो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। अपने कॉम्पिटिटर्स को भी आप इवेलुएट कर सकते हैं साइड बाय साइड। Engagement भी आपकी यहाँ पे बढ़ सकती है। आप देख सकते हैं कि जो भी आप hashtags यूज़ करेंगे उसके थ्रू कितने ऑडियंस उसके साथ इंटरेक्ट कर रही है वो यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। रीच कितनी बढ़ रही है आपकी उन hashtags को यूज़ करने के बाद, वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। मोनेटाइज है अगर आपका प्लेटफॉर्म तो कितना अच्छा मोनेटाइज है और उसके एनालिटिक्स कैसे आप चेकआउट कर सकते हैं वो भी आप यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म की हेल्प से चेक कर सकते हैं। सो बेसिकली सबसे मेन चीज़ जिसके लिए ये प्लेटफॉर्म यूज़ किया जाता है that is hashtag. It is also known as hashtag generator. Hashtag generator क्या होता है? एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कि आपको किसी भी सोशल मीडिया के लिए hashtags जनरेट करके देता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो आप क्या करना है, आपको किसी भी नीच से रिलेटेड, आप जिस भी पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड वीडियो बना रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे फैशन रिलेटेड वीडियो बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पे फैशन लिख दिया। फैशन रिलेटेड वीडियोज़ अगर बना रहे हैं तो किस तरह के hashtags हैं जो मेरे लिए काम करेंगे, तो मैंने सर्च कर लिया। यहाँ पे सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे पूरी लिस्ट मिल जाएगी। थोड़ा सा अभी ये लोड हो रहा है, लोड होते ही आपके पास आपको आप देख पा रहे होंगे कि पहले मैंने एक एक्चुअली सर्च किया था फैशन सीरीज़ के नाम से, मैं आपको वो दिखा देती हूँ फ़िलहाल के लिए जब तक ये लोड होता है। तो फैशन सीरीज़ में आप देख सकते हैं कौन से ऐसे hashtags हैं जो कि अभी फ़ायदेमंद रहेंगे आपके लिए, उनका रैंक क्या चल रहा है ओवरऑल उस पर्टिकुलर डोमेन में, उस पर्टिकुलर कैटेगरी में कितने एवरेज लाइक्स आ जाते हैं, कितने लोवेस्ट लाइक्स आते हैं, कितने कमेंट्स आ जाते हैं और कब पोस्ट करना चाहिए आपको, पोस्ट पर आर कितनी करनी चाहिए वो भी यहाँ पे आपको बताया गया है। जो लोग फैशन सीरीज़ यूज़ करते हैं मतलब पर आर 63 के अराउंड अबाउट पोस्ट इस पर्टिकुलर hashtag से रिलेटेड मिल जाती है। सो यहाँ पे इस तरह से आपको पूरी एनालिटिक्स के साथ hashtag क्रिएट करके देगा। ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है। सोशल मीडिया में अगर आप ग्रो करना चाहते हैं इस तरह के टूल्स आपके काफ़ी फ़ायदेमंद रहते हैं। सो मेक श्योर कि आप इस जनरेटर को ज़रूर से यूज़ करें whenever you are posting any kind of post और रील्स और एनी वीडियोज़। आप इस hastag Generator को यूज़ कीजिए, अच्छे से अच्छे hashtags निकालिए और उन्हें यूज़ कीजिए अपने सोशल मीडिया में ताकि आपका सोशल मीडिया ग्रो कर सके। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। hastag stack को आप ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, इसका लिंक आपके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। बाकी मुझे ज़रूर से बताइएगा कि और किस तरह की वीडियोस आप मेरे चैनल पे देखना चाहेंगे ताकि मैं वैसी ही ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आपके लिए पोस्ट कर सकूँ। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.